Hello everyone, MP police constable 2020 का Maths का Part - 10 है ये, और 21 अगस्त 2017 की शिफ्ट 1 का Part - 2 है ये। 30 तक हमने Part - 9 में सॉल्व कर लिए थे और उसके बाद नेक्स्ट सेक्शन का ये पहला क्वेश्चन है। इसको सॉल्व करना है और p अपॉन क्यू की फॉर्म में बताना है। अब ये क्या है, ये थ्री अपॉन फोर की पावर माइनस वन है। जब भी किसी फ्रैक्शन की पावर नेगेटिव होती है और अगर हमें उसको पॉजिटिव करना है तो अंदर जो नंबर है उसको हम पलट देते हैं बी अपॉन ए, तो पावर पॉजिटिव हो जाएगी, मतलब इसकी पावर 1 हो जाएगी। उसी तरह से यहाँ पर थ्री अपॉन फोर लिखा हुआ है, पावर को हम प्लस में, पावर को हम पॉजिटिव करना चाहें तो थ्री अपॉन फोर की जगह पर फोर अपॉन थ्री लिख दें, फिर माइनस का साइन। उसी तरह से वन अपॉन फोर की पावर माइनस वन लिखी हुई है तो माइनस वन को हम पॉजिटिव करेंगे तो वन अपॉन फोर की जगह पर फोर अपॉन वन लिख दें, फिर इस पूरे की पावर लगी हुई है माइनस वन ये। अब इसको सॉल्व करें, एलसीएम आ जाएगा three, three divided by three one और one into four four minus ये वन है तो थ्री डिवाइड बाय वन मतलब थ्री और थ्री का इंटू करेंगे फोर में तो ट्वेल्व, और होल पावर यहाँ पर चल रही है minus one equal to four minus twelve eight आ जाएगा, लेकिन नेगेटिव का आएगा क्योंकि ट्वेल्व बड़ा नंबर है और डिवाइड में थ्री, होल पावर यहाँ पर माइनस वन चल रही है। अब ऑप्शन में देखें तो किसी के भी ऊपर पावर नहीं लगी हुई है तो इस पावर को भी हमें हटाना पड़ेगा, तो इसको अगर हम प्लस में लेके आएंगे तो एट अपॉन थ्री को चेंज कर दें, माइनस तो वहीं का वहीं रहेगा, एट अपॉन थ्री का थ्री अपॉन एट हो जाएगा। या फिर ऐसे देख लो, माइनस एट है और थ्री है तो थ्री नीचे है, थ्री ऊपर आ जाएगा, एट ऊपर है, माइनस एट ऊपर है तो माइनस एट नीचे आ जाएगा, और पावर तो हम लगाएंगे नहीं, पावर में इसकी माइनस वन का वन हो जाएगा, मतलब कि वन ही रहेगा तो इसको नहीं लिखें, तो क्या आ गया थ्री अपॉन माइनस एट। इस माइनस एट का मतलब क्या है, three upon minus one into eight, क्योंकि minus one into eight minus eight ही मिलता है। अब इस माइनस के साइन को हमें ऊपर लेके जाना है तो हम ऊपर और नीचे दोनों तरफ माइनस वन माइनस वन का मल्टीप्लाई कर देते हैं, यहाँ माइनस वन का मल्टीप्लाई करेंगे और यहाँ पर भी माइनस वन का मल्टीप्लाई करेंगे, तो three into minus one minus के थ्री और माइनस वन ये माइनस वन, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएंगे तो क्या आएगा वन और ये एट इंटू एट, तो यहाँ से मिलेगा माइनस के थ्री डिवाइड बाई एट, तो ये इसका आंसर हो जाएगा माइनस थ्री अपॉन एट। ये है answer minus three upon eight, fourth option. Next है, इसको सॉल्व करना है। अब ये ऊपर का इतना पार्ट लिखा हुआ है, यहाँ पर हम एलसीएम ले लेते हैं, एक्स और वाई है, वाई और एक्स है तो एलसीएम आ जाएगा एक्स वाई या वाई एक्स, एक ही बात है।
अभी एक्स वाई एक्स वाई का डिवाइड करेंगे हम, एक्स वाई में डिवाइड करेंगे इस वाई से, तो एक्स वाई अपॉन वाई, तो वाई से वाई कैंसिल हो जाएगा, बचेगा एक्स। इस एक्स का मल्टीप्लाई करेंगे हम इस एक्स में, तो x into x x square, फिर माइनस का साइन। अब ये एक्स लिखा हुआ है नीचे, तो एक्स वाई में हम डिवाइड करेंगे, इसमें एक्स वाई में डिवाइड करेंगे एक्स का, तो एक्स से एक्स कैंसिल, बचेगा वाई। अब इस वाई का मल्टीप्लाई करेंगे हम इस वाई में, तो y into y y square. अब नीचे वाला पार्ट ये एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर, एलसीएम आ जाएगा एक्स स्क्वायर इंटू में वाई स्क्वायर। अब जो एलसीएम आया उसमें हम डिवाइड करेंगे इस एक्स स्क्वायर का, तो एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर में जब डिवाइड करेंगे एक्स स्क्वायर का, तो एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कैंसिल, बचेगा वाई स्क्वायर। इस वाई स्क्वायर का मल्टीप्लाई करेंगे इस वन में, तो आ जाएगा वाई स्क्वायर माइनस, उसी तरह से एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर में डिवाइड करेंगे वाई से, वाई स्क्वायर से, तो केवल एक्स स्क्वायर बचेगा, और इस एक्स स्क्वायर का मल्टीप्लाई वन में तो एक्स स्क्वायर माइनस में, क्योंकि माइनस का साइन ही बीच में था। अब ये दो फ्रैक्शन हो गए, ये एक पार्ट हो गया और ये एक पार्ट हो गया। अब इसको हम ऊपर लेके जाएंगे तो ये पलट जाएगा, तो क्या मिलेगा, इक्वल टू ये x square minus y square divide में एक्स वाई। ये तो सेम रहेगा लेकिन नीचे वाला पार्ट पलट जाएगा। नीचे था यहाँ पे एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर, तो ये ऊपर हो जाएगा लेकिन इंटू में एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर, और जो ऊपर लिखा हुआ था यहाँ पे वो डिवाइड में y square minus x square. अब यहाँ से हम कैंसिल कर देंगे, ये एक एक्स ये है और यहाँ पर दो एक्स हैं, तो एक एक्स से एक एक्स कैंसिल हो जाएगा, यहाँ बचेगा एक x, x square minus y square, ये ऊपर वाले पार्ट में देख रहे हैं, इंटू ये एक्स से एक्स कैंसिल हो गया तो एक्स की पावर टू थी तो केवल एक एक्स बचेगा, और ये एक वाई है, यहाँ पर दो वाई है तो कैंसिल कर देंगे तो यहाँ ऊपर एक वाई बचेगा, वो भी मल्टीप्लाई में तो एक्स वाई और डिवाइड में, डिवाइड में ये तो हट गया, ये बचा तो y square minus x square. अब ऑप्शन से देखें तो ऐसा कोई भी ऑप्शन नहीं है, इसको हमें और सिंप्लीफाई करना पड़ेगा। ये एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर लिखा हुआ है और ये y square minus x square, इसको हम अगर कहीं पर ए माइनस बी लिखा हुआ है तो वो बराबर होगा माइनस के बी माइनस ए के बराबर, क्योंकि जब दो नंबर लिखे हुए हैं प्लस माइनस में और अगर उनकी जगह में आपस में बदलना है तो ब्रैकेट लगाकर आगे एक माइनस हमें लगाना पड़ता है। अब अगर इसको हम सॉल्व करेंगे तो जब माइनस आगे रहता है ब्रैकेट के तो अंदर के हर एक चीज़ के साइन बदल जाते हैं। ये b प्लस का था तो माइनस का हो जाएगा माइनस बी, और ये a प्लस ए माइनस का है तो प्लस का हो जाएगा, और ये क्या हो गया a, ये माइनस बी, तो ये और ये सेम है, तो उसी तरह से हम यहाँ पे कर दें ये ऊपर लिखा हुआ है x square minus y square और इंटू में एक्स वाई, डिवाइड में y square minus x square है, तो इसकी जगह हम आपस में बदल देते हैं, लेकिन ब्रैकेट में एक माइनस भी लगा देते हैं आगे, तो ये हो जाएगा x square minus y square. अगर इस ब्रैकेट को खोलेंगे तो यही मिलेगा ये। अब यहाँ से ये सेम सेम होगा, x square minus y square, x square minus y square, ये दोनों आपस में कैंसिल हो जाएंगे। अब ऊपर क्या बचा, एक्स वाई और डिनोमिनेटर में माइनस वन, तो इसमें ऊपर नीचे माइनस वन और माइनस वन का मल्टीप्लाई कर दो, यहाँ से क्या आ जाएगा माइनस के एक्स वाई और डिवाइड में minus one into minus one मतलब कि वन, मतलब इतना आंसर आया माइनस के एक्स वाई, माइनस के एक्स वाई, फोर्थ ऑप्शन इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है इतने के बराबर, मतलब ये रूट है, इसकी वैल्यू वन थ्री फाइव दी गई है, तो बताना है फाइंड द वैल्यू ऑफ इतने की। अब ये रूट के अंदर पॉइंट लगा हुआ है, जब भी कभी रूट के अंदर पॉइंट लगा होता है तो जितने नंबर के बाद में वो पॉइंट लगा होता है, मतलब उस पॉइंट के बाद जितने नंबर रहते हैं उसका हम आधा कर देते हैं, और जब रूट से बाहर निकलता है तो हम उसके आधे के नंबर के बाद पॉइंट लगा देते हैं। जैसे मान लो ये कोई नंबर है, ये कोई नंबर लिखा हुआ है और फिर ये पॉइंट है, उसके बाद दो तीन चार, चार डिजिट है, तो जब इस रूट से बाहर निकल के आएंगे जब कोई भी आंसर होगा तो उसमें हम चार, चार डिजिट के बाद पॉइंट था हम यहाँ पर, तो फोर बाय टू मतलब आधे नंबर, आधे नंबर के बाद हम पॉइंट लगा देंगे, मतलब एक और दो, यहाँ पर ये पॉइंट लग जाएगा और यहाँ जो था वो सेम रहेगा। मतलब पॉइंट के बाद जितने भी नंबर हैं उसका आधा करके हम रूट से बाहर निकलकर उतने ही नंबर के बाद पॉइंट लगा देते हैं। तो वन एट टू टू फाइव है, इसकी वैल्यू दी गई है क्वेश्चन में वन थ्री फाइव, तो ये रूट है, रूट से बाहर निकलेगा तो वन थ्री फाइव आ जाएगा, और यहाँ पर दो नंबर के बाद पॉइंट है तो दो का आधा हो जाएगा वन, तो एक के बाद हम पॉइंट लगा देंगे, ये वन, ये वन थ्री पॉइंट फाइव, उसके बाद प्लस, तो ये plus one eight two two five, इसकी वैल्यू दी गई है वन थ्री फाइव, और पॉइंट कितने के बाद लगाए, एक दो तीन चार, चार नंबर है, चार का आधा करेंगे दो, तो दो के बाद यहाँ पर पॉइंट लगा देंगे, तो वन पॉइंट थ्री फाइव। अब इन दोनों को प्लस करना है तो पॉइंट के नीचे पॉइंट आना चाहिए, थर्टीन पॉइंट फाइव है, पॉइंट के नीचे पॉइंट आएगा, तो पॉइंट के बाद की संख्या है थ्री फाइव, तो ये थ्री फाइव और इसके पहले था वन, तो ये वन। पॉइंट वाले नंबर को जब भी हम प्लस करते हैं तो पॉइंट के नीचे पॉइंट ही आना चाहिए, और जगह खाली है वहाँ पर हम जीरो लिख देंगे, इसके नीचे ये जीरो। अब इसे प्लस करेंगे तो जीरो और फाइव फाइव, ये हो जाएंगे एट, पॉइंट के नीचे पॉइंट, थ्री प्लस वन फोर और ये वन, तो ये हो जाएगा fourteen point eight five, fourth option. या फिर इसमें अगर ऐसा याद नहीं रखना है तो सिंपल ऐसे कर लो, ये क्या है one eight two point two five है, one eight two point two five है, तो जब हम पॉइंट हटाएंगे तो जितने नंबर के बाद पॉइंट रहता है उतना ही जीरो हम डिनोमिनेटर में लिख देते हैं, तो इसकी जगह पर हम क्या लिख सकते हैं one eight two two five divide में दो नंबर के बाद पॉइंट था तो दो जीरो और फिर वन, और ये क्या चल रहा है पूरा रूट चल रहा है।
तो ऊपर वाले नंबर का हम रूट निकालेंगे, इसकी वैल्यू दी गई है वन थ्री फाइव, तो इसकी जगह पर आ जाएगा वन थ्री फाइव और हंड्रेड का रूट होगा टेन, डिवाइड में टेन। और जब डिनोमिनेटर में एक नम, एक ज़ीरो लिखा हुआ है तो ऊपर हम एक पॉइंट, एक नंबर के बाद पॉइंट लगा देते हैं, एक ज़ीरो है तो वन थ्री फाइव में हम एक नंबर के बाद पॉइंट लगा देंगे थर्टीन पॉइंट फाइव, तो इतना ही मिला था, तो इसका आंसर हो जाएगा ये फोर्थ। नेक्स्ट है, ये फिगर दिया हुआ है, इस फिगर में ए बी पैरेलल है डी सी के, ए बी और डी सी पैरेलल है, समानांतर है, और ए बी सी की वैल्यू दी गई, बी मतलब बीच वाला एंगल, ए बी सी सिक्सटी, तो ए बी और सी ये दिया गया है सिक्सटी। फिर सी ई एफ मतलब ई, तो ई है सी ई एफ, इस ट्रायंगल में देखना है, ये दिया गया है थर्टी, तो angle E F D, E F और डी मतलब ये वाला एंगल हमें निकालना है। अब यहाँ पर ए बी पैरेलल है डी सी के, ये ए बी है, ये पैरेलल है इस डी सी के, मतलब जब दो पैरेलल लाइन जा रही हैं और उसको एक ट्रांसवर्सल लाइन कट कर रही है तो इसके ये वाले एंगल और ये वाले एंगल बराबर होंगे। उस तरह से यहाँ पर ये इसके बराबर हो जाएगा ये वाला एंगल, ये हो जाएगा सिक्सटी। या फिर हम इसमें ये वाला एंगल और ये वाला एंगल को बराबर करके भी कर सकते हैं, तो ये भी हो जाएगा सिक्सटी, और इसे जब वन एट्टी में से माइनस करेंगे तो ये वाला अंदर का एंगल मिल जाएगा, तो यहाँ से भी आ सकता है। पर हमने ये और ये एंगल ले लिया है, मतलब ये सिक्सटी और ये सिक्सटी। अब ये एक लाइन बन रही है इस तरह से, ये एंगल दिया गया है सिक्सटी और ये साइड वाला, ये एक पूरी लाइन बन रही है, और एक स्ट्रेट लाइन पर सरल रेखा पर सारे एंगल का सम 180 डिग्री होता है, तो इतने एंगल का सम 180 डिग्री हो जाएगा। तो जब ये 60 है तो ये वाला क्या हो जाएगा, 180 माइनस सिक्सटी, तो 180 माइनस सिक्सटी ये हो जाएगा 120, ये 120। और ये कौन सा एंगल है, ये सी वाला एंगल है इस ट्राइंगल में सी, ये हो जाएगा 120। अब इस ट्राइंगल में हम देखें सी ई और एफ में, सी ई एफ में तीनों एंगल का सम 180 डिग्री होता है, दो एंगल हमें मिल चुके हैं, तीसरा हम निकाल सकते हैं सी ई और एफ, तीनों को जोड़ेंगे तो 180 मिलेगा। सी हमें मिल चुका है 120 प्लस ई दिया गया था 30 प्लस एफ हम निकाल सकते हैं इसमें इक्वल टू 180। इन दोनों को प्लस करके 180 में से माइनस कर दो, ये हो जाएगा 120 प्लस 30 150, और 150 को माइनस करेंगे 180 में से तो आ जाएगा 30, तो एफ की वैल्यू आ जाएगी 30। तो एफ क्या है, ये ई एफ सी या फिर ई एफ डी एक ही बात हो गई, एंगल तो ये एफ ही है ना, तो इसका आंसर हो जाएगा 30, सेकंड ऑप्शन।
नेक्स्ट है, एक शॉपकीपर एक आइटम पर 40% अबव दी कॉस्ट प्राइस, मतलब जितनी कॉस्ट प्राइस है ना उससे 40% ज़्यादा मार्क करता है, तो एमआरपी उसकी कितनी कर देता है, 40% ज़्यादा कर देता है, और फिर उसी पर वो 20% का डिस्काउंट देता है, तो प्रॉफिट परसेंट क्या होगा। तो हमने मान लिया कि उसकी कॉस्ट प्राइस कितनी थी, 100 थी, 100% थी, उसके 40%, उस पर 40% बढ़ाकर, तो 100% में हम 40% बढ़ा देंगे तो 140% हो जाएगा। तो मतलब 140% उसने मार्क्ड प्राइस लगा दी, उस पर अंकित कर दिया 40% में वो बेचेगा, 140% में। थी 100 पर उसने 140% में उसको बेच रहा है वो। अब 140 में वो बेच रहा है, इस पर वो 20% का डिस्काउंट भी दे देता है, मतलब 20% कम में देता है, तो 100 में से 20 माइनस करेंगे मतलब कितने में बेचेगा, 80% में बेचेगा, क्योंकि 20% का डिस्काउंट दे दिया। अब परसेंट का साइन हटाएंगे तो 100 और जित कितने पर बेच रहा है, मतलब 140 में दे रहा था, इसका 80% हो जाएगा, 0 से 0 और ये 0 से ये 0, 14 इंटू एट टू वन वन टू, मतलब ये आ गई सेलिंग प्राइस, मतलब इतने में उसने बेचा। और उसका कॉस्ट प्राइस कितनी थी उसकी 100, और बेचा कितने में, इतने में, तो प्रॉफिट कितने का हुआ, 112 में से 100 माइनस कर दो, 12, ये प्रॉफिट आ गया। और कॉस्ट प्राइस पर निकालते हैं तो वो 100 ही है, तो 12% ही आ जाएगा, तो गेन परसेंट आ जाएगा 12%, फोर्थ ऑप्शन। ये 12, हाँ 12% ही आएगा, ठीक है। 100 उसकी कॉस्ट प्राइस थी, इसको 100% मानकर भी कर सकते हैं, उतना ही आएगा, लेकिन हमने इसमें कॉस्ट प्राइस मान लेते हैं कि 100 रुपीज़ है उसकी, उस पर वो 40% ज़्यादा बढ़ा कर देता है, तो 40% जब हम उसमें जोड़ेंगे, मतलब उसका 40% लगाएंगे 100 का, तो 140 आएगा। ये रुपीज़ मान लो, परसेंट में नहीं है, क्योंकि हमने कॉस्ट प्राइस मानी 100 रुपीज़, उस पर 140 मतलब 40% बढ़ाकर कितना हो जाएगा 140%, और 140% जब हम 100 का निकालेंगे तो 140 ये आ जाएगी, उसने मार्क्ड प्राइस उस पर अंकित कर दी है 140। अब इतने पर वो 20% का डिस्काउंट देता है, 20% का डिस्काउंट दे दिया तो बेचा कितने में, 80% में, तो 80% हमने इसका निकाल दिया 140 का, तो आया 112, मतलब इतने में उसने बेचा होगा, और था, था एक्चुअल में कितना, 100, तो उसे कितने का प्रॉफिट हुआ, 112 में से 100 को माइनस कर दो, 12 का प्रॉफिट हुआ। और जब हम इसका प्रॉफिट परसेंट निकालेंगे तो 100 पर निकाल रहे हैं तो वो परसेंट के बराबर ही आएगा, 12% ही आ जाएगा, फोर्थ ऑप्शन। नेक्स्ट है, रमेश मंथली इंटरेस्ट पर इतने रुपए इन्वेस्ट करता है, 8,000 रुपये इन्वेस्ट करता है, निवेश करता है, लेकिन मंथली इंटरेस्ट पर, एक महीने पर, और रेट कितनी है, 10% है, जो कि हर महीने दी जाती है। तो उसका इन्वेस्टमेंट कितना, इन्वेस्टमेंट तो ये इन्वेस्टमेंट अमाउंट तो हमें निकालना है, मतलब कितने पैसे वो उसमें लगाए, कितने निवेश करे कि उसको हर महीने इतना ब्याज मिले, इतना इंटरेस्ट मिले, तो कितने पैसे वो उसमें इन्वेस्ट करेगा।
अब उसको हर महीने इतना इंटरेस्ट लेना है, हर महीने, तो एक साल में कितने हो जाएंगे? एक साल में बारह महीने होते हैं, तो ट्वेल्व से हम इसको मल्टीप्लाई कर देंगे। ये ट्वेल्व से मल्टीप्लाई क्यों कर रहे हैं हम? क्योंकि यहाँ पर प्रति वर्ष दिया गया है, पर एनम, इसलिए हम ट्वेल्व से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, एक साल का निकाल रहे हैं। एक महीने में इतना, तो एक साल में कितना? Twelve into eight ninety six और तीन जीरो। अब ये इतना उसे इंटरेस्ट मिल रहा है तो कितने परसेंट से मिल रहा है? हर महीने वो टेन परसेंट के रेट से उसको इतने रुपए हर मतलब एक साल में मिल जाएंगे। तो रेट कितनी लगा रहा है? टेन परसेंट और हर महीने, तो ten percent equal to nine six zero zero. तो स्टार्टिंग में उसने कितने पैसे इन्वेस्ट किए होंगे उसमें? जब टेन परसेंट की रेट से उसको इतने रुपए मिल रहे हैं तो हंड्रेड परसेंट कितना हो जाएगा? यहाँ पर ज़ीरो, यहाँ पर एक ज़ीरो और बढ़ा दो, और हंड्रेड परसेंट क्या होता है? जितना उसने इन्वेस्टमेंट किया होता है स्टार्टिंग का अमाउंट। तो ये हो जाएगा आंसर फोर्थ ऑप्शन। नेक्स्ट है, A can P A can do a piece of work in ten days. A किसी काम को दस दिन में करता है और बी उसी काम को पंद्रह दिन में करता है। तो नंबर ऑफ डेज बताना है जब वो दोनों साथ में काम करें, तो दोनों साथ में कितने दिन में वो काम फिनिश कर लेंगे। तो ए कितने दिन में करता है? दस दिन में। बी उसी काम को करता है पंद्रह दिन में। तो टोटल वर्क हम निकाल सकते हैं, दस और पंद्रह का एलसीएम आ जाएगा थर्टी, ये हो गया टोटल वर्क। तो इन सब का वन डे वर्क कितना हो जाएगा, मतलब एक दिन में कितना काम करते हैं। टोटल वर्क है थर्टी और पूरे दिन होने लगते हैं काम को ख़त्म करने में दस, तो दस से डिवाइड कर दो तो थ्री। एक दिन में ए थ्री वर्क करेगा और एक दिन में बी टू वर्क करेगा, थर्टी बाय फिफ्टीन टू। तो दोनों मिलकर जब काम करेंगे तो एक दिन में वो कितना काम कर लेंगे, थ्री प्लस टू मतलब फाइव। दोनों एक दिन में फाइव वर्क करते हैं और टोटल वर्क कितना है थर्टी, तो पूरा काम खत्म करने में कितना टाइम लग जाएगा, थर्टी डिवाइडेड बाय फाइव। इसको कैंसिल करेंगे तो सिक्स से कैंसिल हो जाएगा, सिक्स डेज, छः दिन लग जाएंगे उन्हें, फर्स्ट ऑप्शन। नेक्स्ट है, तीन क्यूब हैं, तीन घन हैं जिनकी साइड ये दी गई है इतनी, फाइव और फोर, फोर और फाइव। अब इन तीनों को मेल्ट करके पिघला कर एक नया क्यूब, एक नया घन बनाया जाता है। तो जो नया क्यूब बना है उसका सरफेस एरिया बताना है, पृष्ठीय क्षेत्रफल। तो यहाँ पर मेल्ट कर रहे हैं, पिघला रहे हैं, तो मेल्ट वाले केस में हम वॉल्यूम को बराबर लेते हैं, तो इन तीनों की वॉल्यूम बराबर हो जाएगी जो नया बनेगा उसकी वॉल्यूम के बराबर। तो पहले वाले क्यूब की साइड ये दी गई है और क्यूब के लिए वॉल्यूम का फॉर्मूला क्या हो जाता है, ए क्यूब, मतलब जो साइड दी गई है उसका क्यूब कर दो।
तो हम करेंगे वी वन पहले वाले के लिए वॉल्यूम, पहले वाले का आयतन प्लस वी टू दूसरे के लिए और वी थ्री तीसरे के लिए। तो इन तीनों को प्लस करेंगे तो जो बड़ा वाला क्यूब बनेगा, नया वाला घन, उसकी वॉल्यूम आ जाएगी। वो मान ली हमने वी, इसके बराबर हो जाएगी। तो पहले वाले की वॉल्यूम निकाले हम, साइड दी गई है थ्री, तो v इक्वल टू थ्री दिया गया है, थ्री का क्यूब ये हो जाएगा ट्वेंटी सेवन। तो पहले वाले की वॉल्यूम आ गई ट्वेंटी सेवन प्लस साइड दी गई दूसरे की फोर, तो फोर का क्यूब हो जाएगा, एक ही जगह पर फोर रखेंगे तो फोर का क्यूब मतलब सिक्सटी फोर, तो दूसरे वाले घन का आयतन आ गया सिक्सटी फोर। तीसरे के लिए साइड दी गई है फाइव, तो यहाँ पर एक ही जगह पर फाइव रखेंगे तो फाइव का क्यूब मतलब वन ट्वेंटी फाइव, तो तीसरे वाले के लिए वॉल्यूम आ गई one two five equal to V, ये बड़े वाले के लिए हम ले रहे हैं। इन तीनों को प्लस करेंगे तो फाइव और फोर नाइन, नाइन और सेवन सिक्सटीन, ये वन और two twenty one, two one six आ जाएगी इसकी वॉल्यूम। ये आ गई बड़े वाले के लिए आयतन। अब पूछा क्या है, जो नया घन बनेगा, नया क्यूब बनेगा, उसका सरफेस एरिया बताना है, तो उसके लिए हमें साइड निकालनी पड़ेगी। तो ये वॉल्यूम आ गई बड़े वाले क्यूब की, तो हम इस फॉर्मूले में इसको रख देंगे। वॉल्यूम इक्वल टू क्या होता है, ए क्यूब, और ए क्या है, उसकी एक साइड। वॉल्यूम हमने निकाली है two one six equal to A cube. अब ये थ्री है, इस साइड आएगा तो वन बाई थ्री हो जाएगा, वन बाई थ्री मतलब कि क्यूब रूट, तो टू वन सिक्स का क्यूब रूट लगा देंगे हम, इक्वल टू ए। टू वन सिक्स मत, टू वन सिक्स का एक क्यूब लगाया है हमने, टू वन सिक्स का क्यूब रूट होता है सिक्स इक्वल टू ए, मतलब ए इक्वल टू सिक्स। तो जो नया क्यूब बना था उसकी साइड आ गई सिक्स। अब उसका हमें सरफेस एरिया निकालना है, सरफेस एरिया का फॉर्मूला होता है सिक्स ए स्क्वायर। यहाँ पर इस ए की वैल्यू रख दो, सिक्स इंटू ए स्क्वायर मतलब सिक्स इंटू सिक्स, तो तीन बार सिक्स आ गया मतलब टू वन सिक्स, इसका सरफेस एरिया आ जाएगा two one six, fourth option. Next है, अगर हम इसको इतने को डिवाइड करेंगे x प्लस थ्री से तो रिमाइंडर शेषफल बचता है वन, और अगर इतने पार्ट को डिवाइड करेंगे x प्लस थ्री से तो कितना रिमाइंडर आएगा। अब देखो, अगर इस क्वेश्चन को सिंपल देखा जाए कि ये क्या लिखा हुआ है, ये नंबर इससे डिवाइड करेंगे जब x प्लस थ्री से इसको, तो वन रिमाइंडर बचेगा। अब इसमें वन रिमाइंडर बच रहा है, मतलब अगर ये वन इस वाले पार्ट में नहीं होता तो ये पूरा पूरा डिवाइड चला जाता है x प्लस थ्री से। जैसे हम एग्जाम्पल देखें, सेवन को डिवाइड करें हम फाइव से तो फाइव वन जा फाइव और ये टू बचेगा। तो जो रिमाइंडर बच रहा है अगर हम वो इसमें से माइनस कर दें सेवन में से तो बचा हुआ वाला पार्ट फाइव से पूरा पूरा डिवाइड हो जाएगा। रिमाइंडर को माइनस करेंगे सेवन में से तो आ जाएगा फाइव, तो फाइव इस फाइव से पूरा पूरा डिवाइड चला जाएगा वन बाय फाइव और रिमाइंडर बचेगा जीरो। उसी तरह से यहाँ से अगर हम वन हटा दें, इसमें से वन हटा दें, फोर में से वन माइनस कर दें तो थ्री, और ये क्या लिखा हुआ है, ये पूरा सेम लिखा हुआ है, थ्री को ही तो हटाया, वन को ही तो माइनस किया इसमें से, जो रिमाइंडर था उसको हम इसमें से माइनस कर देंगे, तो वन को माइनस करेंगे तो यहाँ क्या आ जाएगा थ्री, तो ये क्या है टू एक्स की power four plus eight x cube.
plus seven x square plus four x plus four था यहाँ पर, वन माइनस कर देंगे, रिमाइंडर को हटा रहे हैं तो आ जाएगा थ्री। और यही चीज़ तो क्वेश्चन में पूछी गई है कि इतने पार्ट को हम डिवाइड करेंगे x प्लस थ्री से, तो ये वाला पार्ट बिल्कुल इसके सेम ही तो है। इसको जब x प्लस थ्री से डिवाइड करेंगे तो आन तो रिमाइंडर क्या आ जाएगा, ज़ीरो, क्योंकि पूरा पूरा डिवाइड हो जाएगा, तो आंसर हो जाएगा फोर्थ। या फिर इस क्वेश्चन को ऐसे भी सॉल्व कर सकते हैं कि जब भी रिमाइंडर पूछा हो तो जिससे हम डिवाइड कर रहे हैं, मतलब इससे हम डिवाइड करेंगे x प्लस थ्री से, तो इसको रखेंगे ज़ीरो के बराबर में, x plus three equal to zero, तो यहाँ से x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, ये प्लस का है उधर जाएगा तो माइनस का हो जाएगा, तो x की वैल्यू आ गई माइनस थ्री। अब इस माइनस थ्री को हम इसमें करेंगे जिस जिसका डिवाइड किया जाना है, तो टू एक्स की पावर फोर इस पूरे पार्ट में हम x equal to minus three रख देंगे तो हमें रिमाइंडर मिल जाएगा। ये टू एक्स की पावर फोर है, टू एक्स की पावर फोर मतलब माइनस थ्री की power four plus eight x cube, x की जगह पर रखेंगे माइनस थ्री तो माइनस थ्री का क्यूब प्लस उसके बाद seven x square, seven x square मतलब माइनस थ्री का स्क्वायर प्लस फोर एक्स मतलब फोर इंटू माइनस थ्री और प्लस थ्री। इसको सॉल्व करेंगे। निगेटिव नंबर की जब भी पावर पॉजिटिव होती है मतलब सम संख्या होती है तो नेगेटिव साइन हट जाता है, क्योंकि माइनस वन को हम चार बार मल्टीप्लाई करेंगे तो वो प्लस का हो जाएगा। और थ्री की पावर फोर कितना हो जाता है, एट्टी वन, तो two into eighty one plus eight, three की पावर थ्री मतलब ट्वेंटी सेवन, और नेगेटिव नंबर की पावर जब एक विषम संख्या होती है, ऑड नंबर होता है, तो वो माइनस नहीं हटता है, तो माइनस आगे लग जाएगा, तो हम माइनस यहाँ लगा देते हैं, प्लस ये माइनस है, इसकी पावर इवन नंबर है, सम संख्या है, तो माइनस हट जाएगा, तो सेवन इंटू थ्री और थ्री नाइन प्लस ये इतना पार्ट है फोर इंटू माइनस थ्री मतलब माइनस के ट्वेल्व आ जाएंगे प्लस थ्री। अब ये टू इंटू एट्टी वन मतलब टू और टू इंटू एट सिक्सटीन, तो one six two minus twenty seven into eight ये सिक्स और ये हो जाएगा ट्वेंटी वन प्लस ये हो जाएगा sixty three, seven into nine sixty three minus minus का ये ट्वेल्व और प्लस थ्री। अब जो प्लस प्लस के नंबर है उनको हम प्लस कर लें, तो प्लस पॉजिटिव नंबर ये है एक दो और तीन, तो वन सिक्स टू और ये sixty three plus three, sixty three plus three करेंगे सिक्सटी सिक्स हो जाएगा, तो सिक्सटी सिक्स ही हम इसमें प्लस कर दें, ये हो जाएगा एट ट्वेल्व और ये हो जाएगा टू। अब जो नेगेटिव पावर थी, नेगेटिव नंबर थे जो, ये टू वन सिक्स हो जाएगा और ट्वेल्व, टू वन सिक्स में से माइनस करेंगे ट्वेल्व को तो हो जाएगा फोर ज़ीरो और टू।
ये माइनस नहीं कर रहे हैं, ये नेगेटिव मतलब नेगेटिव नंबर है टू वन सिक्स और माइनस के ट्वेल्व, तो माइनस माइनस है लेकिन होगा तो प्लस ही ना, तो टू वन सिक्स में ट्वेल्व को प्लस करेंगे, ये हो जाएगा एट टू और टू, लेकिन साइन आएगा माइनस का, प्लस किया था और साइन आएगा माइनस का, तो यहाँ से क्या मिल गया टू टू एट प्लस का और ये माइनस का टू टू एट, तो ये कैंसिल हो जाएंगे, बचेगा ज़ीरो, तो फोर्थ ऑप्शन ज़ीरो। नेक्स्ट है which of the following statement is correct, इनमें से कौन सी स्टेटमेंट कौन सा ऑप्शन सही है वो बताना है। फर्स्ट है three nine two is a perfect cube, तो थ्री नाइन टू क्या परफेक्ट क्यूब है, पूर्ण घन है, थ्री नाइन टू नहीं होता है पूर्ण घन, तो ये गलत हो जाएगा। सेकंड है किसी भी इंटीजर के लिए ए क्यूब बड़ा होता है ए स्क्वायर से, ए क्यूब ऐसा तो नहीं होता है कि मान लो अगर पॉजिटिव नंबर है तो हो जाएगा, लेकिन इंटीजर का मतलब क्या होता है, इंटीजर होते हैं मतलब नेगेटिव नंबर भी, माइनस वाले नंबर भी होंगे और माइनस वाले नंबर भी होंगे और प्लस वाले नंबर भी होंगे। अगर हम माइनस वाला, अगर ए इक्वल टू हम मान लें कि माइनस टू है, पॉजिटिव नंबर के लिए ये बात सही हो जाएगी, लेकिन इंटीजर बोला हुआ है तो इंटीजर में नेगेटिव नंबर भी आते हैं। जैसे हम मान लें a equal to minus two लिया तो माइनस टू का क्यूब हो जाएगा, ये हो जाएगा माइनस का एट, और अगर a equal to minus two लिया तो माइनस टू का स्क्वायर यहाँ पे भी करना पड़ेगा, तो माइनस टू का स्क्वायर क्या हो जाता है फोर, तो क्या माइनस एट बड़ा है क्या फोर से, जो इसमें बोला गया है माइनस एट बड़ा तो नहीं है, माइनस एट तो छोटा है क्योंकि नेगेटिव नंबर छोटा होता है, तो ये वाला भी गलत हो जाएगा। थर्ड है there is no perfect cube, ऐसा कोई भी पूर्ण घन नहीं है जो कि एंड होता हो एग्जैक्टली टू जीरो से, जो कि एंड होता हो दो जीरो से, तो ऐसा नहीं है क्योंकि अगर हम किसी भी नंबर का मल्टीप्लाई करेंगे तीन बार, अगर एक ज़ीरो है तो उसका क्यूब करेंगे तो तीन ज़ीरो आएंगे, तीन ज़ीरो आएंगे, दो ज़ीरो तो नहीं आएंगे। दो ज़ीरो तब आ सकते हैं जब हम स्क्वायर करें, लेकिन क्यूब के केस में नहीं आता है ऐसा, तो ये सही है, ये स्टेटमेंट सही है। और फोर्थ है if a square ends in five, तो ए क्यूब भी ट्वेंटी फाइव से एंड होगा, मतलब अगर किसी नंबर का स्क्वायर कर रहे हैं हम तो लास्ट में फाइव आता है तो उसका क्यूब करेंगे तो ट्वेंटी फाइव आए, ऐसा तो नहीं है फाइव आ सकता है लेकिन ट्वेंटी फाइव नहीं आएगा, तो ये भी गलत हो जाएगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा थर्ड ऑप्शन। नेक्स्ट है parallel sides D C A B, D C and A B of a trapezium A B C D, एक ट्रेपेजियम है, समलंब है, डी सी ट्वेल्व है और ए बी थर्टी सिक्स, मतलब ए बी बड़ी है तो ये हो जाएगी ए बी, ये है थर्टी सिक्स और ये सी और डी, ये हो जाएगी ट्वेल्व। उसके बाद its non parallel sides equal to fifteen, non parallel side जो है ये दोनों, ये दोनों फिफ्टीन है, तो इसका एरिया बताना, एरिया ऑफ ट्रेपेजियम बताना, इसका क्षेत्रफल। तो एरिया के लिए फॉर्मूला क्या होता है इसका ट्रेपेजियम का, वन बाय टू इंटू, इंटू में सम ऑफ पैरेलल साइड आता है। पैरेलल साइड कौन सी हो गई, ये दोनों पैरेलल थी आपस में, समानांतर थी, तो इन दोनों को प्लस करके लिखना पड़ेगा। तो इसकी जगह पर हम लिख देते हैं एक्स वन प्लस एक्स टू, वो हमने पैरेलल साइड्स को नाम दे दिए हैं। और फिर मल्टीप्लाई करते हैं हाइट से, जो ऊंचाई रहती है। तो हाइट तो यहाँ पर दी नहीं गई है तो हमें निकालनी पड़ेगी। यहाँ से हम एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं और यहाँ से भी ये लंब डाल दिया हमने, तो ये 90 डिग्री का एंगल हो जाएगा। उसी तरह से ये भी 90 डिग्री का एंगल हो जाएगा। तो इस ट्रायंगल में अगर हम देखें तो इससे अगर हमें ये साइड पता चल जाए, ये वाली, तो ये हाइट हो जाएगी, तो उससे हम एरिया निकाल सकते हैं। अब देखो ये, ये 12 है, ये दोनों पैरेलल हैं, ए बी और सी डी, तो पैरेलल हैं, तो इतनी वाली साइड कितनी हो जाएगी यहाँ से लेके यहाँ तक की ट्वेल्व, 12 है और टोटल है 36, तो 36 में से 12 माइनस करें 24 आ जाएगा, और 24 को दो जगह पर डिवाइड करना है हमें, तो ये भी 12 हो जाएगी और ये भी 12 हो जाएगी, तो ये तीनों 12 हो गए, टोटल हो गई 36। अब यहाँ से हमें हाइट निकाल सकते हैं, ये ट्रायंगल हो जाएगा ए डी, या फिर इसको मान लो ये ई पॉइंट है, या तो इस ट्रायंगल से निकाल लो या इस ट्रायंगल से निकाल लो, एक ही आएगा। तो हम इस ट्रायंगल में लेते हैं ट्रायंगल ए डी और ई। इसमें हम पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे, हाइपोटेनियस का स्क्वायर इक्वल टू परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर। तो हाइपोटेनियस क्या है यहाँ पर, ये 15 है, 15 का हो जाए 225 इक्वल टू, ये परपेंडिकुलर है, ये तो हमें निकालना ही है, इसकी जगह पर हम लिख देते हैं पी का, मतलब पी स्क्वायर ही रहने देते हैं, और बेस है 12, तो 12 का हो जाएगा 144। तो 225 में से 144 को माइनस करो, क्योंकि ये माइनस का हो जाएगा उस साइड जाएगा, तो ये 5 में से 4 1, 12 में से 4 तो 8, 81 आ जाएगा, तो 81 आया इक्वल टू पी स्क्वायर के बराबर यहाँ से। अब ये 2 है तो इधर आएगा तो 1 बाई टू हो जाएगा, 1 बाई टू मतलब 81 का रूट इक्वल टू पी, 81 का रूट क्या हो जाता है 9, तो 9 इक्वल टू पी मिल गया हमें, या फिर पी इक्वल टू 9, ये वाली साइड मिल गई 9। अब ये 9 है तो फिर ये भी 9 हो जाएगी, तो हाइट हमें मिल गई 9, तो इस फॉर्मूले में हम रख देंगे। एरिया इक्वल टू क्या हो जाएगा वन अपॉइंट टू इंटू सम ऑफ पैरेलल साइड, जो पैरेलल साइड है उन दोनों को प्लस करना है, ये है 12 और ये है 36, 36 प्लस 12 कितना हो जाएगा 48 इंटू हाइट, हाइट है 9 अभी जो फाइंड की 9, इसे कैंसिल करेंगे 2 से तो 2 और 4 बार 8, तो 24 इंटू 9 6, फिर नाइन टू एटीन, नाइनटीन, ट्वेंटी, ट्वेंटी वन, टू वन सिक्स इसका एरिया आ जाएगा, 216 मतलब फोर्थ ऑप्शन राइट आंसर है।
नेक्स्ट है प्रोबेबिलिटी हमें फाइंड करनी है, एक नंबर सेलेक्ट करना है वन से लेकर थर्टी फाइव तक, जो कि प्राइम नंबर हो, अभाज्य संख्या हो, तो उसके सेलेक्ट करने की क्या प्रोबेबिलिटी है। प्रोबेबिलिटी कैसे निकालते हैं, डिवाइड में लिखते हैं टोटल, टोटल केस और न्यूमरेटर में जो पॉसिबल हो सकता है, मतलब जो सिलेक्ट करने के लिए बोला हुआ है पॉसिबल केसेस, और डिवाइड में टोटल केस। तो यहाँ पर वन से लेकर थर्टी फाइव तक हमें एक प्राइम नंबर सेलेक्ट करना है, तो वन के बाद हम प्राइम नंबर देखते हैं कितने हो सकते हैं, तो पहला हो जाएगा टू, फिर थ्री हो जाएगा। प्राइम नंबर या अभाज्य संख्या वो जो खुद से या वन से डिवाइड होती है, तो थ्री के बाद आ जाएगा फाइव, सेवन, इलेवन, फिर थर्टीन, फिर सेवनटीन हो जाएगा और फिर नाइनटीन, ट्वेंटी वन, ट्वेंटी थ्री हो जाएगा, फिर ट्वेंटी नाइन और इसके बाद फिर थर्टी वन, थर्टी फाइव, नहीं थर्टी वन तक हो गए। इतने प्राइम नंबर हो जाते हैं वन से लेके थर्टी फाइव तक। तो ये हो गए पूरे इलेवन नंबर। तो पॉसिबल केस कितने आ गए, इलेवन, और डिवाइड में टोटल केस कितने हैं, वन से लेके थर्टी फाइव तक देखना है तो थर्टी फाइव ही टोटल हो जाएंगे, तो इसकी प्रोबेबिलिटी हो जाएगी eleven by thirty five, second option. Next है what is the number of sides of a regular polygon. Regular polygon दिया गया है समबहुभुज, तो इसमें भुजाओं की संख्या, साइड्स की नंबर बताने हैं। अगर उसका एक एंगल मतलब कोण वन थ्री फाइव दिया गया है, सारे एंगल वन थ्री फाइव ही हैं, तो नंबर ऑफ साइड निकालना है। तो इसका फॉर्मूला होता है, जब भी रेगुलर पॉलीगॉन या समबहुभुज का केस होता है तो हम ये फॉर्मूला लगाते हैं, एंगल, एंगल निकालने के लिए होता है n into n minus three divide में टू। ये एन क्या है, एन होता है number of sides, number of side जितनी उसमें साइड है, और ये है एंगल या फिर इसकी जगह एंगल या फिर कोण। अगर एंगल दिया गया है तो साइड निकाल सकते हैं और अगर साइड दी गई तो हम एंगल निकाल सकते हैं। यहाँ पर हमें हर एक एंगल दिया गया है, हर एक कोण की वैल्यू बताई गई है वन थ्री फाइव है, तो एंगल की जगह पर हम वन थ्री फाइव लिखेंगे इक्वल टू एन तो हमें निकालना ही है नंबर ऑफ साइड, तो एन की जगह पर एन ही रहने दो, पर इसमें तो एंगल दिया गया है, ये, ये एंगल निकालने का फॉर्मूला नहीं होता है, सॉरी, इससे नंबर ऑफ डायगोनल्स निकाल सकते हैं, मतलब विकर्णों की संख्या। अगर किसी रेगुलर पॉलीगॉन में साइड दी गई हैं तो हम इस फॉर्मूले से नंबर ऑफ डायगोनल से विकर्णों की संख्या निकाल सकते हैं। यहाँ पर नंबर ऑफ साइड पूछा है और एंगल दिया गया है, इसके लिए फॉर्मूला होता है एंगल या फिर कोण सारे बराबर ही होते हैं, तो एंगल निकालने के लिए फॉर्मूला होता है एन माइनस टू और फिर मल्टीप्लिकेशन में वन एट ज़ीरो डिवाइड में एन। इस फॉर्मूले में रखकर अगर एंगल दिया गया है तो साइड निकाल सकते हैं और अगर साइड दी गई तो हम एंगल निकाल सकते हैं। यहाँ पर एंगल दिया गया है वन थ्री फाइव, तो इस फॉर्मूले में हम रखेंगे एंगल इक्वल टू रखेंगे वन थ्री फाइव, फिर इक्वल टू एन, एन की वैल्यू हमें निकालना है तो n minus two divide n minus two into one eighty divide में एन। ये वन एट्टी मल्टीप्लाई में है, इसको हम इसके नीचे ला सकते हैं डिवाइड में, तो वन एट ज़ीरो को हम यहाँ ले आते हैं और यहाँ से हटा देते हैं। तो कैंसिल करेंगे, फाइव से कैंसिल कर दें, फाइव टू जा टेन और फाइव सेवन थर्टी फाइव, तो फाइव थ्री है फिफ्टीन और सिक्स बार थर्टी। उसके बाद थ्री से नाइन बार ट्वेंटी सेवन और थ्री वन जा थ्री और टू बार सिक्स, फिर से थ्री से हो जाएगा, थ्री थ्री जा नाइन और थ्री फोर जा ट्वेल्व, तो थ्री बाय फोर आ गया। तो क्या मिला हमें, एन माइनस टू डिवाइड में n equal to three by four. अब यहाँ पर हम क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे, एन का मल्टीप्लाई थ्री में तो मिलेगा three n equal to n minus two का मल्टीप्लाई फोर में तो फोर इंटू एन हो जाएगा फोर एन, फिर फोर इंटू माइनस टू मतलब माइनस एट, ये फोर एन को इधर ले आओ तो थ्री माइनस फोर मतलब माइनस के वन और एन है तो माइनस का n equal to minus eight, ऐसे माइनस माइनस कैंसिल हो जाएंगे, एन की वैल्यू आ जाएगी एट। तो नंबर ऑफ साइड्स आ गई एट, थर्ड ऑप्शन। नेक्स्ट है triangle A B C is inscribed in a circle. एक सर्किल है और उसके अंदर एक ट्रायंगल है ए बी सी, ये ए बी और सी, और इसका सेंटर है ये ओ। तो एंगल बी ए सी मतलब ये ए, तो बी ए सी ये वाला एंगल दिया गया है एन, और एंगल ओ सी बी तो ओ सी और ये बी, तो यहाँ से इसको ज्वाइन करना पड़ेगा, यहाँ से इसको भी हम ज्वाइन कर देते हैं क्योंकि रेडियस है। सेंटर से सर्कमफ्रेंस की परिधि पर मतलब सर्किल की आउटर सरफेस पर जो टच करती है लाइन वो रेडियस होती है और सब बराबर होते हैं, तो ये यहाँ से बराबर होगी और ये भी बराबर होगी। Angle O C B M दिया गया है, ओ सी बी इस ट्रायंगल में ये एम है, तो कौन सा ऑप्शन सही होगा वो बताना है हमें। अगर हम ट्रायंगल ओ बी सी में देखें, ट्रायंगल ओ बी और सी में, इसमें ये ओ बी साइड हो जाएगी रेडियस और ये ओ सी साइड भी रेडियस हो जाएगी, तो ये दोनों साइड बराबर हो जाएंगी, O B equal to O C. जब किसी ट्रायंगल में दो साइड बराबर होती हैं तो उनके आमने सामने वाले एंगल भी बराबर हो जाते हैं। तो ओ बी के सामने एंगल है एम और ओ सी के सामने एंगल है ये वाला, तो जब ये एम है तो ये वाला भी एम हो जाएगा। अब इस ट्रायंगल में अगर हम देखें ओ बी सी, इसमें हमें दो एंगल मिल चुके हैं, तीसरा एंगल भी हम निकाल सकते हैं 180 में से माइनस करके, क्योंकि किसी भी ट्रायंगल में सभी एंगल का सम 180 डिग्री के बराबर होता है। तो इसमें हम जोड़ेंगे ओ बी और सी, तीनों को प्लस करके 180 के बराबर रखेंगे। तो ओ तो हमें निकालना है, ओ की वैल्यू हम निकाल रहे हैं, प्लस बी दिया गया है एम, प्लस सी दिया गया है एम, दोनों बराबर है, इक्वल टू 180 डिग्री। तो ओ इक्वल टू ये एम और एम टू एम हो जाएंगे और प्लस के हैं, इनको इस साइड लेके जाएंगे तो माइनस के हो जाएंगे, मतलब 180 माइनस में टू एम। ये आ गई ओ एंगल की वैल्यू। ओ है ये वाला एंगल, इसकी वैल्यू आई है ये 180 माइनस टू एम। अब किसी भी ट्रायंगल की प्रॉपर्टी होती है कि किसी भी सर्कल में सेंटर से बना हुआ एंगल का अगर हम आधा कर दें तो वो बराबर होगा उसकी सरकमफ्रेंस पर बने हुए एंगल से, और सेम आर्क में बनेगा एंगल। यह है सेम आर्क, या फिर इस जीवा को मान लें, इस कोड को, इससे सेंटर पर जो एंगल बनेगा वो डबल होगा और ये आधा होगा। मतलब अगर इस सेंटर वाले एंगल को हम आधा कर दें तो ये वाला एंगल हमें मिल जाएगा। तो सेंटर वाला एंगल हमने सेम इस डायरेक्ट इस वाले डायग्राम में सेंटर वाला एंगल हमने निकाल लिया है, जो है 180 माइनस टू एम के बराबर। तो 180 माइनस टू एम, अगर इस एंगल को हम आधा कर दें, डिवाइड कर दें 2 से, तो हमें मिल जाएगा ये ऊपर वाला एंगल, और ऊपर वाला ये क्या है, बी ए सी, और बी ए सी की वैल्यू दी गई है क्वेश्चन में एन, तो इक्वल टू हम एन लिख सकते हैं। अब यहाँ से हमें एम और एन में रिलेशन पता करना है चारों ऑप्शंस में से। यहाँ पर हम क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं, डिवाइड में कुछ नहीं है तो 1 ले लो, 180 माइनस टू एम इंटू वन, मतलब 180 माइनस टू एम ही मिलेगा हमें, और टू इंटू एन, टू एन, इस टू एम को, ये नेगेटिव है टू एम, यहाँ लेके आए तो प्लस का हो जाएगा, तो 180 equal to two N plus two M मिलेगा। यहाँ से हम 2 और 2 को कॉमन ले लेते हैं, तो क्या मिलेगा 180 इक्वल टू 2 कॉमन ले लिया यहाँ से हमने, तो ब्रैकेट में अंदर क्या बचेगा एन प्लस एम, और इस ये इक्वल में दिए गए 2 को हम 2 से हम कैंसिल कर दें 180 को, तो 90 बार कैंसिल हो जाएगा ये, तो क्या मिल जाएगा 90 इक्वल टू एन प्लस एम, या फिर इसको हम लिख सकते हैं 90 इक्वल टू एम प्लस एन, और इससे मिलता जुलता ऑप्शन हमें मिल रहा है, ऑप्शन सेकंड है, इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है a number is twice the other number, मतलब एक नंबर दूसरे नंबर का दुगना है। अगर एक नंबर हम x मान लें तो दूसरा नंबर क्या हो जाएगा, टू एक्स। अब बोला है कि when the larger number is subtracted from fifty, तो लार्जर नंबर कौन सा हो गया, ये स्मॉल हो गया, ये लार्ज हो गया। तो लार्जर नंबर को जब फिफ्टी में से माइनस करते हैं हम, फिफ्टी में से इस लार्जर नंबर बड़े नंबर को माइनस करेंगे तो वो बराबर होगा जब हम छोटे नंबर को फोर्टी में से माइनस करेंगे। तो स्मॉलर नंबर है एक्स, तो फोर्टी माइनस एक्स, और जब इसमें हम टू और जोड़ देंगे तो वो इसके बराबर हो जाएगा जो लार्ज नंबर हमने निकाला था ये। तो equal to forty minus x plus two. ये क्वेश्चन में क्या बोला गया है कि जब बड़े नंबर को फिफ्टी में से माइनस करते हैं तो वो दो ज़्यादा होता है, दो बड़ा होता है जब छोटे नंबर को हम फोर्टी में से माइनस करेंगे तो, तो बड़ा होगा ये वाला, मतलब दो नंबर ये ज़्यादा होगा, लेकिन हम इक्वल टू का साइन लगा रहे हैं तो हमें उल्टा करना पड़ता है, तभी तो बराबर में लिख रहे हैं ना। तो प्लस टू हम यहाँ करते, लेकिन करना हमें यहाँ पड़ेगा प्लस टू, क्योंकि इक्वल का साइन लगा हुआ है बीच में। तो ये इक्वेशन बन गई, यहाँ से एक्स की वैल्यू निकालना है, तो fifty minus two x equal to ये फोर्टी और ये two, forty two minus x हो जाएगा, और यहाँ पर फिफ्टी माइनस टू एक्स चल रहा है। ये फोर्टी टू प्लस का है, इस साइड ले आए तो माइनस का हो जाएगा, fifty minus forty two equal to ये माइनस का है, यहाँ लेके आएंगे तो प्लस का हो जाएगा एक्स, ये माइनस का है एक्स और प्लस टू एक्स, तो fifty minus forty two eight आ जाएगा इक्वल टू एक एक्स में से दो एक्स में से हम एक एक्स को माइनस करेंगे तो एक्स बचेगा और वो भी प्लस का क्योंकि टू बड़ा हुआ है, तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी एट। एक्स की वैल्यू आ गई एट। तो पूछा है कि छोटा नंबर स्मॉलर नंबर कौन सा होगा, स्मॉलर नंबर हो जाएगा एट और बिगर नंबर हो जाएगा टू इंटू एट सिक्सटीन, तो आंसर हो जाएगा फोर्थ ऑप्शन। तो ये था लास्ट क्वेश्चन इक्कीस अगस्त दो हज़ार सत्रह की शिफ्ट वन का। इसके आगे के क्वेश्चन हम नेक्स्ट वीडियोस में देखेंगे। Thank you.